दोस्तों अगर आप यूटूबर है और आप यूटूबर पर वीडियो अपलोड करते हैं तो ऐसे में आपने देखा होगा जब भी आपने मुबाइल स्क्रीन को रिकॉर्ड करते होगे तो आपके तीन प्रॉलम जरूर आते होगी या तो किसी एप में वाटर मार्क आ जाता ह होगा या तो जब रिकॉर्डिंग चालू करते हैं तो साथी साथ इसमें एड भी चलने लग जाती है या किसी एप में इंटर्नल साउंड भी रिकॉर्ड नहीं होता तो ऐसे में हमें काफी ज़्यादा प्रॉलम आती है अपनी मुबाइल की स्क्रीन को रिकॉर्ड करने में लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ऐसी तीन एप के बारें बताने वालों जो की बहुत ही ज़्यादा कमाल किये जो भी मैं एप बताऊंगा उस एप में ना ही आपको वाटमार्क देखने को मिलेगा ना ही आपको एड देखने को मिलेगा और साथी साथ आप उसमें internal sound भी record कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को स्कीट ना करें पूरा end तक देखें जिससे आपसे कोई भी information miss ना हो तो चलिए दोस्तों बिना दिदिकरें वीडियो को सुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन से तीन एप है दोस्तों जो सब से पहला एप है उसके लिए से भी ज़ियादा लोगों ने डाउम्लोड करा है संभगा सकते हैं यह इधा सब्सक्तो empowermentल सब्सक्राइब कर सकते हैं जितंडो चाक्लिविध्रेंगे रिकोर्डेंगे यहांपन और देखेंगे और डिया पर देखेंगे रिकोर्डिक शुक्त शुक्त दोफ दोफ नियुक्त दोफ्सें कर सकते हैं आप दोस्तों जो दूसरा इसके लिखेंगे आप प्लेश्टोड पर एकस रिकोडर ओर यहांप देख सकते हैं जो सबसे पहला आप अपको और ऑपन करना है open करने के लिए पर देख सकते हैं यहां पर दाउनलोड है वह 10 कोड से भी ज्यादा लोगे ने इसको डाउनलोड करा होगा है और जो रेटिंग है इसकी वह 4.7 रेटिंग है और यहां पर देख सकते हैं one click to record है कि एक click में record भी चालू हो जाएगा pause continue कर सकते हैं और यहां पर easy to save and save है और देख सकते ही तरह high quality और clear sound है कि एकदम साफ आवाज में और high quality में आप record कर सकते हैं और one tap for screenshot है जैसे कभी कबार के आथ है recording करें बीच में screenshot भी लेना पड़ता है कभी कबार तो हम one tap में screenshot और यहां पर देख सकते हैं easy to use and operate है record with camera है यानि आप अपने face के साथ recording भी कर सकते हैं तो इतने सारे इस app में funson है जो कि आपको play store से free में आपको मिल जाते हैं आप इसको free में download कर सकते हैं और free में इसको use भी कर सकते हैं अब दोस्तों जो तीसरा और जो आखरी app में आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही जादा popular app है मेरे ख्याल से आप उसको पहले सी जानते भी होगे उस app का नाम है az screen recorder जैसे का आप इदर side में देखे है az screen recorder और यहां पर सबसे पहले ही app आ जा गई है तो इसको open कर लेंगे और यहां पर देख सकते है जो इसके डाउनलोड हो 5 कोट से भी ज्यादा लोगों इसको डाउनलोड कर रखा है और इसकी जो rating है वो 4.4 rating है इसकी और यहां पर देख सकते है कुछ इस तरह इसका interface दिखता है और यहां पर record your gameplay video आप जैसे कि इसमें game खेल रहे है अपने mobile phone तो उसको record कर सकते हैं और इसमें clear sound high quality video यहां पर आप setting कर सकते हैं जैसे अगर आपको quality थोड़ी कम करनी तो यहां से आप quality को video resolution को कम कर सकते हैं या video quality को थोड़ा कम कर सकते हैं ज्यादा भी कर सकते हैं अपने साब से तो दोस्तो इतने सारे आपको इस app में इतने सारे function मिल जाते हैं जो कि आप free में download करके और उसको free में use कर सकते हैं तो दोस्तो यही तीन app है जिनकी मरस्ते आप अपने mobile phone में बड़ी असानी से screen recording कर सकते हैं और बाकि आप मुझे comment section में comment करके बताईए कि आपको इन तीन app में से सबसे ज़्यादा best app कौन सा लगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आईए प्लीज इस वीडियो को like, comment, share और subscribe करना ना भूले यह देगर आपके में पर नएप प्लीज चैनल को subscribe कर डीजेके कि एक ऐसी यूसफुल वीडियो एक चैनल आपको मिलती रही